Hello everyone, I am Jay Bhatt and you are watching SG Trader. दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है ब्रेकआउट ट्रेड। आपने कई बार देखा होगा कि ब्रेकआउट ट्रेड आ, हमने न्यूज़ चैनल से या फ्रेंड से, व्हाट्सएप से, कोई भी जरिए से हमें मिला है, पर वो फेल हो जाता है। वो क्यों होता है वो हम आज आज ये वीडियो में देखेंगे। तो हमें यहाँ पे देखना है कि हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं, कब ट्रेड करना है, कैसे एंटर करना है। ऐसा नहीं कि कहीं पे भी मैसेज आया, हमने देखा एक कैंडल और हम उसको वहाँ पे कूद के ले लिया, बाय कर लिया, राइट। वो ऐसे करोगे तो ज़्यादातर लॉस होगा। वो भी मैं बताऊंगा क्यों वहाँ पे लॉस होता है, राइट। तो आप इस वीडियो में बने रहना, आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। और दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। दोस्तों, ज़्यादातर क्या होता है कि जो पेड मीडिया भी होता है और कुछ होता है जो नॉर्मल रहता है, तो उसमें ज़्यादातर क्या होता है कि कोई भी न्यूज़ आता है जो आपको पता होगा वो आते आते टाइम लग जाता है, वो बहुत लेट हो जाता है। जबकि जितने लोगों को पता होगा कि ये न्यूज़ आया है, जैसे कि अभी एसबीआई का हुआ था, रिजल्ट आने के टाइम पे अच्छा रिजल्ट के एक्सपेक्टेशन में लोगों ने बाय किया था, रिजल्ट अच्छा आया, क्या हुआ, सेल ऑफ आ गया, क्योंकि जिन्होंने बाय किया था एक्सपेक्टेशन से वो उन्होंने सेल करना चालू कर दिया। अगर आप रिजल्ट के बाद में बाय करोगे आपका लॉस होगा। सिमिलरली ब्रेकआउट में भी वैसा होता है। तो और न्यूज़ चैनल जो देते हैं वो लोग भी कब देते हैं न्यूज़ में, जब ऑलरेडी हाई होता है। मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मैंने काफ़ी बार उनको बताया है कि अब देखना वहाँ से नीचे आएगा। जैसे कि कोटक बैंक परसों हमने ट्रेड किया था फोर फाइव से लेके सेवन ज़ीरो तक, और सेवन फोर पे उन्होंने न्यूज़ में बताया कि बाय करो, और वहाँ से नीचे आ गया वो फिफ्टी फाइव तक। तो कभी भी दोस्तों टीवी वालों को फॉलो मत करो, अपना खुद का वॉच लिस्ट बनाओ। आपको उधर देखो, आपको लग रहा है ब्रेकआउट आ रहा है तो उसमें बने रहो, और जैसे ही न्यूज़ में और सब में आता है आपका हाफ प्रॉफिट आपको बुक कर देना है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं, ये एशियन पेंट का चार्ट है, तो यहाँ पे जो ब्रेकआउट आया था इस जगह पे, तो यहाँ पे ब्रेकआउट आ गया। फिर क्या हुआ आप देख सकते हो कि इनसाइड बार कैंडल बनाया, फर्दर डाउन हो गया, यानी कि ये आ गया एक फेक ब्रेकआउट यहाँ पे, और उसने कंटिन्यू नीचे आना चालू कर दिया था। अगर आप देखोगे तो ये जो कैंडल है वो यहाँ पे इतना जस्टिफाई नहीं करता है ये मूव का, क्योंकि क्यों ऐसे मैं बोल रहा हूँ, अगर आप देखोगे the similar size of the candle over here, over here you see the volume difference, करेक्ट। यहाँ पे ये जो कैंडल है सेलिंग साइड, उसका भी वॉल्यूम देखो, यानी कि ये भी जस्टिफाई नहीं करता। तो आपको कंपेयर करना पड़ेगा कि क्या वॉल्यूम इसको जस्टिफाइड करता है, क्या हमें आरएसआई हमें बता रहा है कि हाँ यहाँ पे बाइंग हो रहा है, तो वो सब आपको देखना है और किस जगह पे वहाँ पे हो रहा है वो भी देखना है। और इजी वे क्या होता है मैं आगे वीडियो में बताऊंगा कि आपको बस थोड़ा वहाँ पे वेट करना है, आपको बहुत ही बेस्ट वहाँ पे ट्रेड मिलेगा और आपको भी लगेगा हाँ मैंने दूसरों से अच्छा पैसा बनाया है। और इस वीडियो में मैं एक स्टॉक भी बताऊंगा जो अभी ब्रेकआउट के आसपास है और वो उसमें आप पैसे बना सकते हो बाद में। तो मैं पहले चलता हूँ, ये तो ब्रेकआउट फील का था। अब हम देखते हैं सीधे कि ब्रेकआउट को कैसे ट्रेड करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे एक्सिस एसीसी का चार्ट है। यहाँ पे जो ब्रेकआउट आया था वो कैसा था कि यहाँ पे कंटिन्यू आप देखोगे तो पिछले एक साल से लेके अभी तक एक पैरेलल लाइन में ट्रेड कर रहा था। फिर क्या इसने क्या यहाँ पे जब रिजल्ट आया तब यहाँ से उसने डेली टाइम फ्रेम पे एक ब्रेकआउट दिया है। कभी भी दोस्तों ब्रेकआउट आता है तो क्या होता है, ये जब आएगा ना breakout, end of the day सबके मैसेज में, न्यूज़ में, मीडिया में आ जाएगा एसीसी का ब्रेकआउट, फिर सब लोग उसको देखने लगेंगे। तो क्या होगा यहाँ पे फिर नेक्स्ट डे मोस्ट प्रोबेबली क्या होगा, प्रॉफिट बुकिंग होगा, नए लोग फंसेंगे यहाँ पे। और मैं कॉन्फिडेंस से बोल सकता हूँ कि अगर आपने नेक्स्ट दिन यहाँ पे बाय किया होगा तो आप उसका मूवमेंट देखो कि यहाँ पे 60 पॉइंट्स का है, कोई भी रिटेलर इतना बड़ा स्टॉप लॉस रखे बैठेगा नहीं और वो एग्जिट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट दिन क्या होगा, उसी लेवल से वो फिर ऊपर चलना चालू हो जाएगा। तो आपको ट्रेड करने में क्या होगा, कभी भी दोस्तों ऐसा ब्रेकआउट देखते हो आप वेट करो। अगर ये जो कैंडल है इसका जो भी हाई रहता है, जैसे कि इस लेवल पे है 2344, तो आपको क्या करना है, वहाँ पे वेट करना है कि 2345 का यहाँ जो प्राइस है उसके ऊपर क्या पाँच मिनट टिकता है। अगर पाँच मिनट टिक गया तो फिर आपको क्या करना है कि उसका चार्ट को पंद्रह मिनट पे ले लेना है। तो जैसे ही आप उसका पंद्रह मिनट का चार्ट लेते हो फिर ऐसा कोई बनता है पैटर्न, करेक्ट। मैं उसका लेवल एक मिनट देख लेता हूँ। यहाँ पे लेवल था 2253, तो अभी इसका पंद्रह मिनट का चार्ट हम देखते हैं। यहाँ पे करीबन इस जगह पे था, हाँ टू टू फाइव थ्री। तो ये जो उसने हाई बनाया था उस दिन फोर थ्री, तो हमें क्या करना है कि हमें वेट करना है नेक्स्ट दिन। यहाँ पे नेक्स्ट दिन क्या हुआ था, कंसोलिडेशन करके नीचे आ गया था। पर अगर ये कैंडल यहाँ पे कोई भी पाँच मिनट का कैंडल उसके ऊपर बनता है, जैसे कि यहाँ पे है, तो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो। आपका स्टॉप लॉस कौन सा होगा, जो स्विंग लो रहता है ना, वहाँ पे आपका स्टॉप लॉस रहेगा। जैसे कि यहाँ पे ये है तो आपने एंटर किया, आपका स्टॉप लॉस ये रहेगा, आप कंटिन्यू कर सकते हो। अगर इंट्राडे करते हो तो दो कैंडल छोड़ के आपका स्टॉप लॉस रख के आप उसको कंटिन्यू कर सकते हो। और ज़्यादातर मैं ब्रेकआउट में डेली टाइम पे ट्रेड करता हूँ और उसमें ही अच्छा एक पैसा बन सकता है। तो यहाँ पे जब ट्रेड करते हो तो आपको क्या करना है कि वहाँ पे एक छोटा सा यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बनाना है उसके हाई के पास, ऐसे। तो जब भी ये इस लेवल को ब्रेक करके उसको सस्टेन किया तो आपने लॉन्ग कर दिया। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इस जगह पे उसने सस्टेन किया है और क्लोज भी दिया, तो हम उसमें लॉन्ग में बने रह सकते हैं। हमारा स्विंग लो का स्टॉप लॉस आएगा ये। फिर हम उसको टारगेट कितना होता है कि अगर ये इनसाइड बार बना तो यहाँ पे ये जो कैंडल रहता है उसना उसका टारगेट रहना चाहिए। यहाँ पे मैंने मेरे इनसाइड बार के वीडियो में क्लियर वहाँ पे बताया आप आ, कैसे उसको ट्रेड कर सकते हो। कभी भी दोस्तों नेक्स्ट डे एंटर मत करना अनलेस एंड अनटिल यहाँ पे पूरा कंफर्मेशन ट्रेड हो, नहीं तो मोस्ट ऑफ द टाइम आप देखोगे कि नेक्स्ट दिन यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग या तो फिर यहाँ पे ट्रैप होगा। और ज़्यादातर क्या होता है कि रिटेल ट्रेडर एक दिन के बाद उसको यहाँ पे फॉलो नहीं करता है। मैं क्या करता हूँ, कोई भी ब्रेकआउट ट्रेड होता है मैं उसको वॉच लिस्ट में रख के चार पाँच दिन रखता हूँ। मैं एच सी एल टेक में आपको दिखाता हूँ क्या हुआ था। अभी रिसेंटली मैंने एच सी एल टेक दिया था अपने ग्रुप में। मैंने कौन से लेवल पे दिया था, इस जगह पे। यहाँ पे मैंने क्लियर बताया था दोनों मेरे टेलीग्राम ग्रुप में कि ये एक ब्रेकआउट लेवल है। तो क्या हुआ, एक दिन उसने हाई लगा के वहाँ पे फिर उसी के आसपास कंसोलिडेशन किया, नेक्स्ट दिन भी किया गया उसके आसपास कंसोलिडेशन। तो क्या होगा कि यहाँ पे सबने बाय किया पर क्या किया, यहाँ पे ब्रेकआउट नहीं दिया। फिर यहाँ पे लोगों को लगा होगा अरे यार ये तो फेल ब्रेकआउट है क्योंकि इसने बेरिश कैंडल बनाया, कल इसके नीचे खुलेगा, और वहाँ पे देखोगे खुलने के बाद नीचे गया, तो यानी कि ये जो शॉर्ट किया उनको ट्रैप किया। फिर आप देख सकते हो एक ही दिन में उसने 40 पॉइंट्स का मूव दे दिया है और मैंने जो यहाँ पे कॉल दिया था उसका वहाँ पे प्राइस भी डबल से ऊपर हो गया था। तो आपको ऑलवेज वेट करना है, आपका जो ब्रेकआउट का स्टॉक है आपको उसको दो तीन दिन मॉनिटर करना है। आप ये चीज़ करोगे आपको पक्का पैसा मिलेगा। Don't jump on the next day for long, confirm wait करो दोस्तों। फिर ऐसा मैं दूसरा एग्जांपल मैं बताता हूँ बजाज फाइनेंस का।
अगर बजाज फाइनेंस में देखोगे तो यहाँ पे भी सिमिलर है कि यहाँ पे ये जो ट्रेंड लाइन बन रहा था इसका ब्रेकआउट यहाँ पे फेल हो गया था। यानी कि अगर आप ये ट्रेंड लाइन बनाते हो, यहाँ पे मैं बताता हूँ, यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन बना था तो यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ। नेक्स्ट दिन क्या हुआ, इनसाइड बार कैंडल बनाया, उसके नेक्स्ट दिन क्या बनाया, फर्दर डाउन एक कैंडल बनाया। तो आप इसको ट्रेड कैसे कर सकते हो, इसमें आपको हॉरिजॉन्टल नहीं, आपको सिमिलर पैटर्न पे यहाँ पे ट्रेड करना है। यानी कि आपको एक और यहाँ पे ट्रेंड लाइन बना देना है। यहाँ पे फ्लैग बन गया, अब ये ब्रेकआउट होगा तब हम उसको ट्रेड करके जाएंगे और हमारा जो स्टॉप लॉस आएगा वो एक स्विंग लो, यानी कि ये स्विंग लो आपका स्टॉप लॉस रहेगा। ज़्यादातर आपको ये जो कैंडल साइज रहता है जो ब्रेकआउट का, उतना आपको टारगेट यहाँ पे मिल जाता है दोस्तों। तो आप देख सकते हो यहाँ पे भी एक अच्छा सा ट्रेड बना था। जो पैटर्न आप, आप अगर कोई भी स्टॉक फॉलो करते हो तो आपको पता चलेगा कि ये स्टॉक किस पैटर्न को ज़्यादा फॉलो करता है। जब भी आप ब्रेकआउट देखोगे उसका सिमिलर पैटर्न पे ही वो एक ब्रेकआउट देता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हर बार देखा सिमिलर पैटर्न पे ब्रेकआउट होता है, यहाँ पे भी, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, अरे तो आप उसको ऐसे ट्रेड कर सकते हो। और जब ये गिरेगा तो भी वैसे ही ये ऐसा जो पैटर्न है वैसे ही पैटर्न में गिरने का इसका पैटर्न रहता है। तो दोस्तों पैटर्न को पकड़ो और पैसे बनाओ। सिमिलर आप देख सकते हो जब गिरता है तब क्या करता है, ऊपर जाता है फिर गिरता है, गिरता है, अरे एक जिगजैग करके आता है। तो ये एक बजाज स्टॉक, बजाज फाइनेंस का अच्छा स्टॉक है, जो आप उसको पैटर्न को अगर पकड़ लिया तो पैसा बनाना आपका बहुत ही आसान हो जाएगा। फिर एक स्टॉक था भारती। भारती में यहाँ पे देखो क्या हुआ, ब्रेकआउट दिया इस जगह पे, नेक्स्ट दिन डोजी फॉलो बाय टू डी। ये एक और पैटर्न क्या है आपको मैं बताता हूँ, इसको पुल बैक ट्रेड भी बोलते हैं। तो ये ये ट्रेंड लाइन आती है, एक बार ब्रेकआउट हो गया, प्राइस वापस उसको रिटेस्ट करने आएगा। जब प्राइस उसको रिटेस्ट करता है तो हमें कंफर्मेशन मिलता है कि हाँ ये जो ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हुआ है वो एक कंफर्म ब्रेकआउट है और उसके ऊपर फिर हम उसको ट्रेड करेंगे। इसमें एंटर कहाँ करना है, जब भी ऐसा कोई ट्रेंड लाइन को वापस वो पुल बैक दे के ब्रेकआउट दे तो हमें इसका हाई के ऊपर ट्रेड करना है। यानी कि एक बार यहाँ पे रिटेस्ट हो गया, रिटेस्ट हो गया, इस लेवल पे हम एंटर करेंगे उसको। आप देखोगे ये जो ब्रेकआउट आया है, फिर से यहाँ पे क्या किया इसने, कंसोलिडेशन, फिर ब्रेकआउट आया हुआ है। ये जगह पे कहाँ पे हुआ, ये प्रीवियस जो रेजिस्टेंस था, राइट, आपको इजी प्रॉफिट बुकिंग के लिए आप कर सकते हो कि जो उसका प्रीवियस यहाँ पे रेजिस्टेंस होता है उसका एक ट्रेंड लाइन बना दो, तो आप देखोगे वहाँ पे जाके रेजिस्टेंस लिया, एक पुल बैक दिया, वापस उसने ब्रेकआउट दिया हुआ है। तो ऐसे ट्रायंगल पे भी आप इसको ट्रेड कर सकते हो, जिसको पुल बैक ट्रेड बोलते हैं।
फिर अभी एक स्टॉक है जो हम इसको ऐसे ट्रेड कर सकते हैं, जो है सबका फेवरेट आईटीसी। तो आईटीसी में क्या हुआ था, breakout failure, breakout failure, breakout दिया, यहाँ पे कंसोलिडेशन किया, फिर ब्रेकआउट दिया। अभी क्या किया, एक रिजल्ट के बाद फॉल, फॉल ने क्या किया है कि इसका जो ये सपोर्ट था कंसोलिडेशन जो ना, अगर आप उसको स्क्वायर में बनाते हो तो कंसोलिडेशन कैसे बनता है आपका, ऐसा बना है, यानी कि इस लेवल पे इसने बहुत कंसोलिडेट किया था, फिर ब्रेकआउट दिया। तो अभी इसको जब भी यहाँ पे आएगा इसको बाइंग मिलेगा। और यहाँ पे अभी क्या बन रहा है कि हायर हाई बनता जा रहा है और अभी जो बना है वो इनसाइड बार कैंडल बना हुआ है। तो हमें इधर इसको ट्रेड करना है तो कैसे ट्रेड करेंगे, तो इसको ट्रेड कैसे करना है हम देखते हैं। सो आईटीसी यहाँ पे जो इनसाइड बार कैंडल है उसका ब्रेकआउट हमें मिलेगा यहाँ पे, यही ब्रेकआउट तो हुआ था उसका यहाँ पे। अब वापस यहाँ पे हमें 217 का वेट करना है। जैसे 217 यहाँ पे क्रॉस होता है हम उसको यहाँ पे एक लॉन्ग करके जाएंगे इंट्राडे के लिए पहले। और अगर यहाँ पे अगर आप देखते हो कि पूरे दिन के दौरान वो ऊपर ही रहता है, यानी इस लेवल के ऊपर, और क्लोज भी इसी के लेवल ऊपर करता है, तो हम उसको कैरी करके जाएंगे। और तो हमारा फिर टारगेट क्या आएगा, हमारा स्टॉप लॉस फिर रहेगा ये 212 रहेगा, और आपका जो टारगेट रहेगा वो ये लेवल जो है इसका, यानी कि इसका जो साइज़ है यहाँ पे 206.90 से 216.75, यानी ऑलमोस्ट 10 पैसे बढ़ा है। तो आपका टारगेट क्या रहेगा, 226 के आसपास टारगेट रहेगा, और 226 पॉइंट समथिंग होगा तो भी, तो इसका यहाँ टू, इसका एग्जैक्ट बताऊँ तो मैं 226.75 के आसपास आपका या तो 50 के आसपास आना चाहिए। जो वो कौन सा लेवल होगा दोस्तों, अगर हम उसको प्रीवियस रेजिस्टेंस देखते हैं तो आप देखोगे यहाँ पे ये जो रेजिस्टेंस है वो कौन सा लेवल है, 228, यहाँ पे कौन सा है 226, यानी ये इस दोनों के बीच में कहीं पे रुकेगा। तो हमारा टारगेट हम लेके चलेंगे 226.52 टारगेट होगा हम स्टॉप लॉस, यानी कि यहाँ पे जो हमारा रिस्क एंड रिवर्ट बैठता है वन इज टू टू, यानी कि हम पाँच रुपये का स्टॉप लॉस लगा के दस रुपये के लिए ट्रेड करेंगे। तो दोस्तों आप ऐसे यहाँ पे आपके खुद के ट्रेड बना सकते हो। कभी भी जल्दबाजी में ट्रेड मत करो। एंड ऑफ द डे आप देखो, जैसे कि ये मेरा जो वॉच लिस्ट है मैं हर रोज़ उसको देखता हूँ।
उसमें से फिर मैं ढूंढता हूँ कि हाँ कोई स्टॉक है जो मुझे अगले तीन चार दिन में प्रॉफिट दिलाएगा, तो फिर मैं उसको एक एंटर करता हूँ और उसको कैरी करता हूँ। और कभी भी एस जी एक्स Nifty या फिर डाउ उसको देख के आपका मन बदलो मत, क्योंकि मैंने कल मेरे Telegram में दिया था मैसेज कि आप लॉन्ग कैरी करके जा सकते हो। फिर लोगों ने डाउ देखा, एस जी एक्स देखा, एफ आई आई डेटा देखा, फिर मुझे बोल रहे हैं सर अब तो गैप डाउन होगा। अच्छा, आप एक दिन के डेटा पे डिपेंड रहते हो तो फिर आपका मैं कुछ नहीं बोल सकता, आपको गुड लक ही बोल दूंगा, तो आप कभी भी आगे नहीं बढ़ सकोगे। जो चीज़ दिखानी होती है वो लोग दिखाएंगे, पर जो उनका खेल रहता है वो अलग रहता है दोस्तों। अगर आप फॉलो करते हो एफ आई आई डेटा या कोई भी डेटा, एक दिन पे मत ट्रेड करो। मैं भी खुद एक वीक का डेटा देखता हूँ, उसके बाद में हम कहीं पे डिसाइड कर सकते हैं कि हाँ उनका व्यू अभी क्या हो रहा है, लॉन्ग व्यू है, साइडवे है या शॉर्ट साइड है। एक दिन में तो कोई भी आप डिसीजन नहीं ले सकते हो। जैसे कि यहाँ पे ब्रेकआउट में मैंने बताया, एक दिन में मैं नहीं ट्रेड लूँगा, मैं देखूंगा सेकंड डे से उसका क्या बिहेवियर है, थर्ड डे ब्रेकआउट पे मैं लूँगा उसको। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि मैंने ये जो ट्रेड, BREAKOUT TRADE का जो एक्सप्लेनेशन दिया है, जो आइडिया दिया है, वो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर पसंद आया है तो like and subscribe जरूर करना। Thank you.